रेडमी नोट टैन प्रो वसीज रियल मी नाइन फोर जी वैसे आपको दो नहीं फोन फोर जी मिलते हैं बट आज की इस वीडियो का नाम जिन दो फोन का कंपेशन करने वाले उन दो फोन का नाम मैं आप लोगो लेडी बता चुका हूं तो अब इस वीडियो को जल्दी से अब जाए टाइम को वेस्ट ना करते हैं शुरुवात करते अपने रेडमी नोट 10 प्रो के डिस्पले इंड डिजाइन से तो इस फोन में आपको एक बड़े साइस का पैनल मिलता है वैसे हां अगर आप लोगो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो हमने अन्बोक्सिंग करी को जरूर चेक कर लेना अभी बात करते अपने रेडमी नोट 10 प्रो के डिस्पले इंड डिजाइन की तो इस फोन में आपको मिलता है 6.67 इंचिस का फुल HD प्लस का सूपर एम लेड पैनल 120 हर्ट के हाई रिफ्रेश डेट के साथ तो यह चीज आपको काफी जादा कम मिल ज दिजाइन में या फिर आप लोगो को रियल मी 9 4G अच्छा लग रहे डिजाइन डिपार्टमेंट के अंदर मेरे को इदर रेडमी नोट 10 प्रो काफी ज्यादा ओपी लग रहे हैं उसी के साथ ग्लास बेक अगरा मिलते है तो वह चीज तो अलग ही चार चांद लगा देती या फोन के दिखने में यानि की डिजाइन में बहीं बात करते अपने रियल मी 9 की तो इस फोन में आपको एक कॉम्पेक्ट साइस का पैनल मिलता है 6.4 इंचीज का फूल HD प्लस का OLED पैनल 90 हर्स के हाई रिफ्रेश रेट के साथ तो इस फोन में आपको 90 हर्स का हाई रिफ्र कमेंट सेक्षे ने बताओ कि आप लोग के लिए AMOLED पैनल 120 हर्स जादा इंप्रोटेंट होता है या फिर आप लोग के लिए OLED पैनल 90 हर्स के साथ भी चलेगा अगर उसके अंदर अंडर डिस्पले फिंगर प्रिंट के अंदर मेरे इसाब से 90 हर्स भी इनफ है अंडर डिस् सेट में 24 मेलकीवे मिलता है इंफ को समसेंग का जी डबलू 3 का सेंसर मिलता है पलस 8 मेगाईजेल अल्टर वरड प्लस 5 मेगाईजम मेक्रोशोम्ण यह ही दा जादा ओपी मिलता है जितने नियर आप लोग जा सकतो वो काफी ज्यादा एक्सिलेंट आपको मिलती है बागे आपको दो मेगा पिक्सल की दैप संसिंग मिलती है फोर के रिकोडिंग आप लोग 30 fps पे कर सकते हो वहीं बात कि जैसे सेलफी के तो अदर आपको 16 मेगा पिक्सल की सेलफी मिलती है वहीं बात करते है अपने रियल्मी 9 की तो इस फोन मापको जो प्रैमरी कैमरा सेंसर मिलता है एक स्वाट मेगा पिक्सल का मिलता है बट आप लोग नंबर पे इतना मच जाना आप लोग किसी का कैमरा कंपेर्जन जरूर चेक कर लेना आपको डिटेल में पता चलेगा कि कौन सा फॉन किस कंडीशन का अंधर कैसी पिक कलिक करता है बागी आपको 8 मेगा पिक्सल का इल्टरोइड मिलते है 2 मेगा पिक्सल का मैक्रो शोड मिल जाता है रियल्मी के फॉन के अंदर बागी फोन से आप लोग Max Full HD के अंदर वीडियो recording को आप्शन नही अच्छा मिलेगा दूसरे का बहुत बेकार मिलेगा ऐसा सीन नहीं है बट मेरे को परसनली तर कैमरे डिपार्टमेंट के अंदर रेड्मी तकड़ा लगा क्यूंकि इस वर मेक्रो शोट काफी ओपी मिल जाता है फोर के रिकोर्डिंग का भी आप शो आपको अप्शन मिल जात पर एंड ऐसा नहीं है कि एक का क्यामरा बहुत चेक का बहुत बेकार है दोनों की क्यामरे आपको प्राइस के साब सच्छी मिल जाएंग उदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी बात करते हैं प्रोसेसर की तो अपने रेड्मी के फोन आपको मिलता है स्नेप ड्रेगन का आपको च्परेटिक बैटमी तो रेड्मी तरफ जा सकते हैं कि आपको अपको सफेट मिल यांड निकाफी पाउरफूज मिलता वहीं अगर आपको एक efficient processor चीए यानि कि आपको battery backup अच्छा चीए तो आप लोग अपने realme के phone की तरफ जा सकते हैं क्योंकि आपको जो processor मिलता है वो आपको काफी अधा efficient मिल जाता है बागी बात करते है battery की तो अपने Redmi के phone के अंदर आपको मिलती है आपको Redmi की 33 वोट से तेज मिल जाती है तो यह चीज में आप लोगों को बता देता हूं वहीं बात करते हैं अपने Redmi Note 10 Pro के कुछ extra features की तो इस वन आपको 3.5 phone का jack मिलता है basic आपको सारे sensor मिलता है side mounted finger print scan मिल जाता है face unlock option मिलता है stereo speaker मिलता है dedicated card slot मिलता है HDR10 का support मिलता है 1200 hits की peak brightness मिलती है android learn out of the box मिल जाता है MIUI 12 मिल जाता है LPDR4X अपको RAM type मिलती है UFS 2.2 का storage type मिलता है गोरिले glass 5 की protection friend back आपको दोनों पर ही मिलती है IR blaster मिल जाता है एंद उसी के साथ phone में आपको 240 Hz का touch response rate भी मिलता है वहीं बात करते है अपने realme 9 के कुछ extra features की तो इस phone में आपको 3.5 का jack मिलता है UFS 2.1 का storage type मिलता है LPDR4X आपको RAM type मिलती है phone आपको 8 mm की thickness के साथ मिलता है 178 gram का phone मिलता है 1000 nits की peak brightness मिलती है 411 की PPI मिलती है Gorilla class 5 की protection मिलती है उसका प्राइस आपको 17,000 का मिलेगा अपने realme 9 के आदर आपको 6GB की 128GB की रोम मिलेगी फस्ट सेल के अंदर 17,000 के प्राइस पर बाकि इसका regular desk के अंदर प्राइस रहने वाला 18,000 का अगर आप लोग के पास है कुछ bank का card वगरा वो आपको मला आपकी screen पर show कर दूगा किस bank का card वगरा चीए तो अगर आप लोग उसको apply करोगे तब आप लोग इस phone को कुछ 15-16,000 के आसपास खरीद लोगे अभी बात करते हैं कौन सा phone कहाँ पर आगे निकलता है वैसे उस point पर जाने से पहले अगर आप लोग को freestyle lap वीडियो देखना पसंद रहा तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो वहाँ पर आपको link मिल जागा एंड अगर आप लोग कुछ भी doubt अगरा तो आप लोग मुझे instagram पर message कर सकते हो वहाँ पर मैं आपको on the spot reply कर दूँगा अभी बात करता है कौन सा phone कहाँ पर आगे निकलता देखो बैडिस्प्लाइं डिजाइन के अंदर मेरे को Redmi Note 10 Pro बढ़िया लगा क्योंकि इस phone में जो आपको bezels वगरा मिलते हैं काफी ज्यादा कम मिलते है 120 Hz का refresh rate मिलता है जो मेरे लिए इतनी कुछ बड़ी चीज नहीं है मतलब मेरे लिए थोड़ा से बढ़िया रहता है कि अंडर डिस्प्लाइफिंग अपिन्स के अदर मिल जाए चाहे बेशक से 90 Hz के साथ मिले तो मेरे को डिस्प्ले वाइस थोड़ा सा बढ़िया लगा है Realme 9 बट जब मेरे को overall कोई पिक करना है तो display design का अदर में को Redmi Note 10 Pro बढ़िया लगा क्योंकि इस फोन में आपको 4K recording का option मिल जाता है जो आपको macro shot मिलता है उसके अंदर आपको अच्छी खासी detail मिल जाती है आप लोग काफी अच्छा macro shot क्लिक कर सकता है और उसी के साथ phone अपना थोड़ा पुराना हो चुका है जिस वाई से जितने भी camera के अंदर update वागे राने थे वो सब चीज़े आ चुका है और जो आपको output मिलता है काफी जादा ओ भी मिलता है बट एक बात मैं बोलूँगा आप लोग किसी का camera comparison जरूर चेक कर लेना वहाँ पर आपको detail में पता चलेगा कि किस phone का camera कैसा perform करता है बात करते है प्रोसेसर की तो clear cut आपको Redmi Note 10 Pro better मिल जाता है क्योंकि इस phone में Snapdragon 732G का processor मिलता है हाँ थोड़ सा efficient कम मिलता कर आप लोग इसको realme से compare करोगे तो आपको थोड़ सा efficient कम मिलता है बट आपको जो performance मिलने वाली हो आपको top class मिलने वाली है वहीं बात करते है बैटरी की तो battery wise मेरे को realme 9 बढ़िया लगा क्योंकि दो नही फोन के दर आप लोग almost same battery मान सकते हो हाँ 20mh का फरक है बागी दो नही फोन आपकी 33W की fast charging सपोर्ट करते हैं बट अपने जो realme के फोन होते हो उसकी 30W की fast charging भी Redmi की 33 को पीछे छोड़ देती है तो इधर तो आपको 33W की मिलती है उसी के साथ आपको प्रोसेसर मिलता है realme के फोन के अंदर वो आपको 6NM based मिलता है ने शायद पहले कुछ उल्टा बोला मेरे को ठीक से आदी तो एक बार में दुबारा उसको correct कर देता हूँ जो अपने realme के फोन है उसकी 30W की fast charging भी आपको Redmi के फोन के 33W की fast charging से तेज मिल जाती है तो यह चीज मैंने आपको पहले बोली थी और जबकि इस बार तो realme 9 के अंदर आपको 33W की fast charging मिलती है बागी आपको battery backup भी अच्छा अपने realme 9 के साथ मिलेगा क्योंकि आपको processor 6NM based मिलता है फोन में आपको ज्यादा high refresh rate नहीं मिलता जिस वाईस आपका battery backup आपको अच्छा वाला मिलने वाल है उसी के साथ आपको realme के फोन के अंदर battery PPA मिल जाते है फोन आपको light weight मिल जाता है android 12 out of the box मिल जाता है वहीं बात करते अपने Redmi Note 10 Pro गी तो इस फोन में आपको 1200 nits की peak brightness मिलती है stereo speaker मिलता है UFS 2.2 का storage type मिलता है गोड़ी लग लास 5 की production friend bag दोनों पर ही मिलती है और उसी के साथ आपको IR blaster भी मिलता है तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको इन दोनों फोन में से कौन सा फोन भाई करना चाहिए अगर आप लोग को overall बैटर package जहाँ पर आपको design वाइस अच्छा फोन चाहिए अच्छी आप लोग को रिकोर्टिंग वागरा करनी है तो आप लोग अपने रेडमी की तरफ जा सकता है अगर आपको एक्स्टर फीचर्स भी काफी तगड़े वाले चाहिए यानि के स्टीडियो स्पीकर वागरा ची एंड आपको आये ब्लास्टर ची अच्छी खासी एडवांस टेक्नोलोजी लगती है उसी के साथ अगर आप लोग को नंबर पे जाना एक स्वाट मेगा पिक्सल का कैमरा चमकाने तब आप लोग रियल मी नाइन की तरफ जा सकते हो अगर आपको बैटरी बैक अच्छा वाला चैन्ट आपको लेटेस्ट फोन चीए तब को ग्रैप करता एंड उसी वजय से मेरे वीडियो अगरा बन जाती है अंबोक्सिंग अगरा की कैमरा रिव्यू अगरा की काफी सारी वीडियो बन जाती तो इस वज़े से मैं दर रियल मी नाइन को ग्रैप करता बागे आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आपकी कुछ भी रहा होगा आप मुझे कमेंट सेक्शन बता सकते हो एंड अगर आपको वीडियो पसंद लेगी तो वीडियो को लाइक कर दो जाओं सब्सक्राइब कर दो वीडियो को अपने फ्रेंड क्या शेर कर लो हो सकते तो मुझे इंस्ट्राग्राम पी फोलोग तो मिलते हैं अंकिल की किसी बडियो आपके वीडियो के अंदर तब टेक के लिए बाइबाई झाल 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 झाल